स्वास्थ्य विभाग में एक सौ उन्नीस कर्मचारी फर्जी, पिछले सत्रह सालों से उठा रहे सुविधा। दो हज़ार सोलह में हुआ खुलासा, लोकायुक्त ने दर्ज की एफ I R. छह साल से हो रही केवल मामले की जांच। इसे सरकारी ढर्रा कह लीजिए या लाल फीताशाही, ये उसका एक नमूना है। एक सौ उन्नीस कर्मचारी सत्रह सालों से सैलरी भी ले रहे हैं और सुविधाएं भी उठा रहे हैं, लेकिन पूरे मामले को स्वास्थ्य महकमा ही दबाने में जुटा है। छह साल से लोकायुक्त जानकारी मांग रहा है, मगर जानकारी दी नहीं जा रही। इसीलिए अब स्वास्थ्य आयुक्त ने नाराजगी जाहिर करते हुए निर्देश जारी किए और तेईस सितंबर तक जानकारी मांगी, मगर पूरा रिकॉर्ड ही नहीं मिल सका। दो हज़ार सोलह में दतिया के पेंशन अधिकारी और कोषालय के इंचार्ज अधिकारी राकेश जाटव ने पुलिस से शिकायत की थी कि स्वास्थ्य विभाग में दर्जन भर से ज्यादा कर्मचारियों के नियुक्ति पत्र और यूनिक कोड फर्जी है। ये लोग वर्तमान में भिंड, बैतूल, सीहोर, विदिशा और मुरैना जैसे जिलों में नौकरी कर रहे हैं। पुलिस ने मामले की जांच की तो पता चला कि ग्यारह आरोपियों के फर्जी यूनिक I D Datia कोषालय के क्लर्क सुनील रायकवार के पासवर्ड से जारी हुए थे। दो हज़ार सत्रह में दतिया के तत्कालीन एस पी ने कोष और लेखा विभाग के आयुक्त को पत्र लिखकर पूरी जानकारी मांगी थी, लेकिन जानकारी नहीं दी गई। The sootr ने इस मामले में स्वास्थ्य विभाग के अधिकारी के के रावत से बात करना चाही तो उन्होंने मामला जानने के बाद फोन ही काट दिया। इसके बाद व्हाट्सएप पर मैसेज भी किए। जाहिर है कि जब अधिकारियों की ही मिली भगत है तो फिर क्यों कोई जवाब देगा। ये पूरा मामला दो हज़ार अठारह में विधानसभा में भी उठ चुका है। कांग्रेस के तत्कालीन विधायक निशंक जैन ने इस पूरे मामले को उठाया था और इस पर तत्कालीन मंत्री रुस्तम सिंह ने यह जवाब दिया था कि दतिया के तत्कालीन C M H O doctor R S Gupta के खिलाफ फर्जी नियुक्ति और गंभीर अनियमितता के आरोप है और मामले की जांच जारी है। लेकिन मामले को छह साल हो चुके हैं, अभी तक जांच ही जारी है। सरकारी सिस्टम किस लापरवाही से काम करता है, ये उसका सबसे बड़ा नमूना कहा जा सकता है।
आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। हमारे social media platform Facebook, Twitter, Instagram को फॉलो करें और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें।